हेलो स्टूडेंट्स, इंपॉर्टेंट वीडियो है जो उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जो मेडिकल एस्पिरेंट्स हैं या फिर जिन्होंने Atal Bihari Vajpayee medical university Uttar Pradesh का बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए जिन्होंने एंट्रेंस एग्जाम दिया हुआ था और अब काउंसलिंग के लिए देख रहे हैं। तो अभी आपको पता होगा कि Atal bihari Vajpayee Medical University की जो काउंसलिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है और उसका क्या प्रोसेस है, कहाँ से अप्लाई करना है, क्या डेट्स हैं, क्या प्रोसेस होने वाला है, कितना एप्लीकेशन फीस लगने वाली है, वो सारा कुछ आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानने को मिलेगा। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए और ऐसी ही अदर इंफॉर्मेटिव वीडियोस काउंसलिंग से रिलेटेड, एडमिशन से रिलेटेड आप सारा अपडेट टाइम टू टाइम ले, लेते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ आपको बेल आइकन भी प्रेस करना है ताकि आगे आने वाली वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइमली मिलती रहे। तो अभी देखिए हम Atal bihari Vajpayee Medical University Uttar Pradesh की जो ऑफिशियल website है उसकी वेबसाइट पोर्टल पर है, लेकिन आपको यहाँ पर कोई भी आपको काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी आपको अपडेट या काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी डायरेक्ट लिंक लिंक आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है। ये पुराने लिंक्स हैं, apply for online entrance exam जो कि एंट्रेंस एग्जाम के लिए और बाकी सारे लिंक यहाँ पर दिए गए हैं, यूनिवर्सिटी के बारे में और डिटेल दी गई है, लेकिन काउंसलिंग से रिलेटेड कोई संबंधित कोई जानकारी यहाँ पर नहीं दी गई। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको Atal Bihari Vajpayee Medical University BSc nursing counselling या counselling for BSc nursing course ऐसे करके आपको टाइप करना है गूगल पे, तो आप डायरेक्टली नहीं कि एक और सब, एक, एक जो इनका सब पेज है उस पर आप पहुंच जाएंगे, जिसका जो, जो कि ये लिंक इसको यहाँ पर मैं हाईलाइट करना चाहूँगा, आप ये भी देख सकते हैं। इस तरह से आप टाइप करेंगे। कुछ लोगों को थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था, उनको समझ में नहीं आ रहा था कि यार ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई लिंक नहीं दिया गया है, कैसे हमारी काउंसलिंग होगी। तो उन्हीं की वेबसाइट का ये एक पेज है जिसमें आपको यहाँ पर उन्होंने काउंसलिंग के लिए इन्वाइट किया है। अब यहाँ पर आपको काउंसलिंग कैसे करनी है, यहाँ पर तीन आपको ऑप्शंस मिल रहे हैं। यहाँ पर apply for online counselling, pay counselling fees और इंस्ट्रक्शंस फॉर काउंसलिंग, ये तीनों चीज़ें यहाँ पर अपडेट करी गई हैं जिनको आप, आपको देखना, जो भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए अनिवार्य है कि वो सारी चीज़ें यहाँ पर पहले देख लें, समझ लें, उसके बाद काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करें। तो अभी देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शंस है उस पर आप अगर देखना चाहें कि इंस्ट्रक्शंस क्या क्या दिए गए हैं, तो ये आपको संबंधित जो भी जानकारी है, जो भी इंस्ट्रक्शंस है, यहाँ पर एक पूरा पीडीएफ के फॉर्म में आपको अवेलेबल कराया गया है जो आपको पढ़ना होगा, जिसमें आपको नॉर्मली अगर मैं थोड़ा सा इसको जल, इस वीडियो को जल्दी जल्दी अपडेट करूंगा और प्रॉपर आपको एक प्रोसेस के लिए अलग वीडियो में हम बताएंगे कि आपको कैसे अप्लाई करना है। यहाँ पर आप ये जान लीजिए, पंजीकरण जो रजिस्ट्रेशन होना है, स्पेशली पहले कितने राउंड में काउंसलिंग होगी, तो यहाँ पर काउंसलिंग प्रक्रिया प्रथम व द्वितीय चक्र में संपन्न की जाएगी। वरीयता क्रम में विकल्प जो आपका चॉइस फिलिंग होगा वरीयता क्रम में, उसी के अकॉर्डिंग आपका मेरिट बनेगा और चॉइस फिलिंग को अपनी लॉक करना है और मेरिट के हिसाब से आपका आपको सीट अलॉटमेंट ऑनलाइन आएगी। यहाँ पर 22 दिसंबर से 25 दिसंबर के बीच में आपको रजिस्ट्रेशन आपको करना है, जबकि आगे आपको पोर्टल पर मे भी 30 तारीख भी मिला देखने को मिलेगा कि 30 तारीख को भी हाईलाइट किया गया है। तो फिलहाल हो सकता है ये आपने इन्होंने जो ये डेट है वो बढ़ा रखी है मे बी, लेकिन फिलहाल मैं लोगों को रिकमेंड करूंगा कि अगर आपको 25 से पहले आपको काउंसलिंग में करना ही है पार्टिसिपेट, तो आप 25 से पहले अपना कम से कम अपना रजिस्ट्रेशन पार्ट कंप्लीट कर लें, क्योंकि चॉइस फिलिंग और जो आपका बाकी का प्रोसेस है वो आप बाद में भी कर सकते हैं। चॉइस फिलिंग और चॉइस लॉकिंग आप बाद में भी 25 तारीख के बाद भी कर सकते हैं, लेकिन शायद अगर रजिस्ट्रेशन में कोई रजिस्ट्रेशन आपका बंद हो गया तो फिर आप 25 के बाद रजिस्ट्रेशन शायद नहीं कर पाएंगे, इसलिए। लेकिन आपको आगे अभी मैंने पोर्टल चेक किया था पूरा, तो पोर्टल पर आगे एक जगह पर आपको 30 तारीख भी दिखा रहा है, तो शायद उन्होंने बाद में डेट बढ़ा भी दी है, दोनों चीज़ें हैं। तो जैसा भी अगर आप वीडियो को अभी देख पा रहे हैं, आपको जानकारी अभी मिल गई है, तो आपके पास अभी कल और परसों का टाइम है, 23, 24, 25 तारीख तक का टाइम है दो दिन का, तो आप इन दो दिनों में अपना कम से कम अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लें, जो कि बहुत ही आसानी से आप कंप्लीट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो जो फीस को लेकर के कुछ अपडेट दिया गया है, पचपन सौ टोटल यहाँ पर फीस बताई जा रही है, जो कि कैसे जो दो पार्ट में है, दो तरीके से है आपका। पाँच सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस है, जो कि आपकी सिर्फ काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए रजिस्ट्रेशन फीस है, जो कि नॉन रिफंडेबल है। और जो पाँच हज़ार रुपये है वो आपकी सिक्योरिटी डिपॉजिट है, जो कि आपको जब सीट मिलेगा तो उसका सिक्योरिटी डिपॉजिट है, जो आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट के तौर पर यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये आपसे लिया जा रहा है। अगर आपको सीट नहीं मिल पाता है तो डेफिनेटली आपको वो अमाउंट जो होगा वो वापस हो जाएगा, लेकिन अगर आपको सीट मिल जाता है और उसके बाद आप सीट को छोड़ते हैं तो वो अमाउंट आपका वो अमाउंट भी वापस नहीं होगा। तो सीट मिलने पर इसलिए आपको चॉइस फिलिंग आपको बहुत देख सोच समझ के करनी है। जो भी आपको कॉलेज डालने हैं वो ऐसे डालने हैं जिनमें आप एडमिशन ले सकें। कॉलेज मिलने के बाद अगर आप सीट छोड़ेंगे तो आपको ये पाँच हज़ार रुपये का जो एडिशनल नुकसान है वो आपको जो है देखने को मिलेगा। वो आपको पाँच हज़ार रुपये का अगर आप सीट छोड़ते हैं, बाय the way आपको एक ऐसा कॉलेज डाल देते हैं जिस कॉलेज में आपको एडमिशन लेना ही नहीं है, या बाई चांस आपको गलती से कोई कॉलेज ऐसा फिल हो जाता है जो बाद में आप कई बार बच्चे मिस्टेक कर देते हैं, कोई भी आपको कॉलेज डाल देते हैं, बाद में अलॉटमेंट में आ जाता है, फिर आपको लगता है कि नहीं मेरे को ये कॉलेज नहीं लेना है, तो उस कंडीशन में आपकी जो पाँच हज़ार रुपये जो एडिशनल जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है वो आपका जब्त हो जाएगा, यूनिवर्सिटी वो आप पैसा ले लेगी, वो आपका रिफंड नहीं होगा। आगे आपको यहाँ पर जो काउंसलिंग ऑनलाइन सारा कुछ रहेगा, जो भी जो पेमेंट ऑप्शन है वो भी आपको ऑनलाइन यहाँ पर होगा, ऑनलाइन ही आपको पेमेंट करना है, सारी चीज़ें आपको ऑनलाइन करनी है। इसी के साथ साथ आपको ये कंप्लीट और भी कुछ डिटेल्स हैं, इनको आप पॉज करके या, या इसको डाउनलोड करके आप खुद भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि पूरा पढ़ने में आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अब आपको हम रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया बता देते हैं, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। यहाँ पे आपको अप्लाई फॉर ऑनलाइन काउंसलिंग यहाँ पर लिख के आ रहा है, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको ये चार स्टेप दिख रहे हैं, जिसमें से आपको पहले में एडवर्टीजमेंट है, एक में आपको counseling process से संबंधित वही समझा रहा है, जानकारी दे रहा है, और यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो पहले आप रजिस्टर करना है, जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे फिर आपको दोबारा साइन इन करना है। तो रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, अपना रोल नंबर डालेंगे। जैसे मेरे पास एक कैंडिडेट का रोल नंबर है, वो मैं आपको यहाँ पर डाल के दिखा देता हूँ। फिलहाल कि मैं थोड़ा सा डेटा, किसी बच्चे का डेटा है तो इसको मैं हाइड करना चाहूँगा। तो ये हमारे पास एक स्टूडेंट है जिनका काउंसलिंग होना है bsc nursing कोर्स के लिए। तो यहाँ पर उनका हमने रोल नंबर एंटर किया है। यहाँ पर आपको रोल नंबर एंटर करना है, यहाँ पर आपको डेट, डेट ऑफ बर्थ डालना है। जब आप गेट रिजल्ट करेंगे तो आपको रिजल्ट से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो यहाँ पर नीचे आ जाएगी। इनका स्कोर 134 है जो, और इनका जो यहाँ पर आपको एलिजिबिलिटी लिख के आ रहा है, एलिजिबल फॉर काउंसलिंग, तो ये काउंसलिंग के लिए एलिजिबल है। अब इसका हम, इनका हम आगे देख लेते हैं कि क्या है।
आगे देखिए इनका जो भी इंफॉर्मेशन है वो सिर्फ आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और रिलीजन, रिलीजन आपका जो भी रिलीजन है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद आपको caste certificate number, caste certificate number के साथ साथ कब आपका कास्ट सर्टिफिकेट कब इशू हुआ है वो आपको डालना है। और यहाँ पर अपना जो कास्ट सर्टिफिकेट स्टेट, उसका स्टेट कौन सा उत्तर प्रदेश है, बेसिकली आपको यूपी है तो यूपी आपको डालना रहेगा। ये डालने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक here to register, यहाँ पर आपको रजिस्टर के लिए जो ग्रीन वाला ऑप्शन आपको दिख रहा है, यहाँ पर आपको ग्रीन वाले पे क्लिक कर देना है, जिससे आप यहाँ पर रजिस्टर हो जाएंगे। रजिस्टर होने के बाद आपको दोबारा से साइन इन करना है। आपको बाकी का जो फॉर्म है, जो चॉइस फिलिंग है, जो भी आपका आगे कॉलेज अप्लाई करना है भरने के लिए, वो एक अलग वीडियो में बता दूंगा, जिसमें आपको कंप्लीटली जानने को मिल जाएगा कि आगे आपको कैसे कॉलेज फिल करने हैं और क्या-क्या करना है। यहाँ से आपका रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है लगभग कंप्लीट हो जाएगा। आपकी फीस पे करने के लिए, फीस पे के लिए अलग एक ऑप्शन है यहाँ पर आपको अवेलेबल है। जो आपको काउंसलिंग फीस पे करनी है वो पे काउंसलिंग फी आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है। और जो आपका ट्रांजैक्शन आईडी नंबर होगा वो ट्रांजैक्शन आईडी नंबर लेकर के आपको फॉर्म में एक जगह पर आपसे, आपसे पूछा जाएगा, जहां पर भी आपसे पूछा जाता है तो वहां पर वो अपना आप ट्रांजैक्शन आईडी नंबर डाल देंगे, जिससे कि वो लोग अपना वेरीफि यूनिवर्सिटी में आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा कि हाँ आपने पेमेंट किया है और आपने पेमेंट जो है पूरी तरह से सही किया है, जो भी है सारा कुछ आपने कंफर्म्ड एक सही पेमेंट किया है। तो वो ट्रांजैक्शन आईडी नंबर सही डालना है आपको, ताकि वहाँ पर वेरिफिकेशन सही तरीके से हो पाए। तो वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ये बेसिक कंप्लीट एक कहीं ना कहीं इन्फॉर्मेशन है। इसके अलावा कोई आपके डाउट्स जो भी रह जाते हैं उनको आप कमेंट सेक्शन में लिखें, मैं सारे कमेंट पढ़ूंगा और आपको उसके बाद आपको कंप्लीट एक वीडियो के थ्रू रिप्लाई करूंगा। Thank you so much for watching this video. Keep watching, stay connected.